मेडिकल कॉलिज त्वारा जारी मेडिकल बुलेटिन के नुसार इन दौर दिले में 40 नई कोरोना पॉजिटिफ मरीज पाए गए हैं जबकि नेगेटिव के संख्या 1484 थी कल 1534 सेंपल टेस्ट किये गए थे मुख्य चिकित साइवं स्वास अधिकारी डौक्टर प्रवीन जडिया ने बताया कि अब तक इन दौर दिले में 81,624 सेंपल टेस्ट किये जा चुके हैं जिन में से अब तक 4615 मरीज कोरोना पॉजिटिफ पाए गए जिले में कोरोना के संक्रमन की वजह से अब तक 222 लोगों की जान चा चुकी है पूर्व में कोरोना पॉजिटिफ होने के बाद उपचार से स्वस्थ होने पर कल 18 लोगों को डिस्चार्ज किया गया वहीं अब तक इन दौर दिले में कोरोना पॉजिटिव होने के बाद स्वस्थ होने पर 3,415 लोगों को विभिन हॉस्पिटल से छुट्टी दी गई जिले में अब 988 कोरोना पॉजिटिव मरीजों का अभी भी उपचार चल रहा है जबकि विभिन कॉरिंटाइन सेंटर रूम से 4,431 लोगों को छुट्टी दे दी गई है दौर जिले की रेकवरी रेट 73.99 प्रतिशत हो गया है जबकि जिले का देथ रेट 4.81 प्रतिशत है कल जो रिपोर्ट आई थी इसमें से 1534 टेस्ट लगाए गए थे इसमें से 1484 नेगेटिव और 40 पॉजिटिव पाया गए थे कल की जो पॉजिटिविटी रेट थी वो 2.6 परसेंट थी और अभी तक हमारी 4,615 मरीज अभी तक पॉजिटिव पाया गए है टोटल जो टेस्ट लगाए थे वो 81,600 से अधिक है तो टोटल पॉजिटिविटी रेट अगर हम देखते हैं तो वो हमारी 5.6 परसेंट राती है जो 6 के नीचे आ गई है जो पहले कभी 18 से 20 परसेंट चला गाती थी कल चार व्यक्तियों की व्रत्यू की सुशनों के बाद टोटल आकड़ा 222 हो गया है और व्रत्यू का जो हमारा फिगर है वो 4.8 परसेंट है वो भी निरेंटर कम होता जा रहा है कल 18 लोगों को डिश्चार्ज किया था जिसके बाद 3415 लोग हमारे डिश्चार्ज कर सखुचल घर जा चुके है दिकवनी रेट हमारा 99 बढ़ता जा रहा है और यह 74 परसेंट के करीब पहुंच चुका है